स्वागत है आप सभी का civil site knowledge में। आज मैं डिटेल में बताने जा रहा हूँ कि घर का नक्शा कैसे बनाएँ। अगर आपके पास प्लॉट साइज 50 फीट लगभग लेंथ है, लंबाई कितना आपका 50 फीट, ओके 50 फीट, और चौड़ाई आपका 10 फीट। यहाँ पे एक्चुअली में जो साइज है आप देख रहे हैं 48 फीट 10 इंच, यहाँ देख रहे हैं 48 फीट 10 इंच है लंबाई और आपका 9 फीट 10 इंच है आपका चौड़ाई। इसके अकॉर्डिंग मैं पूरा डिटेल बताने जा रहा हूँ कि कैसे मैं बनाया हूँ। देखिए ये फर्स्ट फ्लोर प्लान है, क्या है आपका फर्स्ट फ्लोर प्लान है। और ग्राउंड फ्लोर प्लान मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए ग्राउंड फ्लोर प्लान है, इनको सिर्फ ग्राउंड में हॉल प्रोवाइड करना है। क्या करना है? हॉल प्रोवाइड करना है। इसलिए फर्स्ट फ्लोर प्लान आपको मैं फर्स्ट फ्लोर में प्लान बताऊंगा। सेम आप ग्राउंड फ्लोर प्लान बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये आपका ग्राउंड फ्लोर प्लान है। यहाँ से मेन डोर है, ओके, एमडी लिखा हुआ मेन डोर, यहाँ से इंटर करेंगे, ये हॉल हो गया। हॉल का साइज है पंद्रह फीट नौ, पंद्रह फीट इंटू नौ फीट, यानी कि आपका लंबाई हो गया यहाँ से यहाँ तक पंद्रह फीट और चौड़ाई हो गया ये आपका नौ फुट। ओके, फिर आपका देखिए पैसेज है, तीन फीट का गली मिलेगा। फिर यहाँ पे stair, यानी कि यहाँ से सीढ़ी स्टार्ट होगा, यूँ करके ऊपर चले जाएंगे। फिर स्टोर रूम आपका है, स्टोर रूम का लंबाई है सत्रह फीट पाँच इंच इंटू नौ फुट और बैक साइड में देख रहे हैं ये नौ फुट, ये आपका यूटिलिटी तीन फीट का इधर पैसेज छोड़ा गया है यूटिलिटी करने के लिए। ओके, तो ये आपका ग्राउंड फ्लोर है। सेम जो कि मैं फर्स्ट फ्लोर प्लान जो बनाया हूँ, सेम आप ग्राउंड फ्लोर में बना सकते हैं। और ये देखिए फ्रंट में आप देख रहे हैं यहाँ पे डबल stair, ये stair ही है, यानी कि सामने से भी stair प्रोवाइड किया गया है और बीच में भी सेंटर में भी stair प्रोवाइड किया गया है। ओके, चलिए इसका पूरा डिटेल समझेंगे। footing लेआउट से लेकर के प्लिंथ बीम, देखिए यहाँ पे प्लिंथ बीम का drawing है, ये प्लिंथ बीम का drawing है, क्लियर। और ये आपका footing लेआउट डायग्राम, ये भी आपको समझेंगे। वीडियो आप लास्ट तक देखें। अगर civil site knowledge से आप drawing बनवाना चाहते हैं तो मिनिमम चार्ज पे करके 750, यानी कि आपका सात सौ पचास रुपया पे करके आप drawing बनवा सकते हैं। ओके, टू डी प्लान मिलेगा आपको, टू डी प्लान मिलेगा और ग्राउंड फ्लोर प्लान मिलेगा आपको। Okay, layout detail, steel detail आप अगर निकलवाना चाहते हैं, estimating एंड costing, तो पूरा डिटेल में आप civil site knowledge से बनवा सकते हैं। और मैं एक जल्द ही वीडियो लेकर आने वाला हूं कि आप कंट्रैक्टर से घर बनवाते हैं तो कितना लॉस होता है या इंजीनियर से घर बनवाना चाहिए, ये पूरा डिटेल मैं आपको बताने जा रहा हूँ। वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको ये समझ में आएगा कि घर का नक्शा जो बनाया गया है कैसे बनाया गया है। अगर आपके पास भी प्लॉट दस बाई पचास का है तो आप सेम बना सकते हैं, आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। ओके, तो चलिए मैं डिटेल में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए मैं आपको फर्स्ट फ्लोर प्लान पहले मैं बता दूँ, ताकि फिर column layout, footing layout मैं बताऊंगा। ओके, देखिए ये फर्स्ट फ्लोर प्लान है, जैसे कि मैंने बताया ग्राउंड फ्लोर प्लान में भी से भी आप समझ लेंगे, सेम बना सकते हैं। देखिए यहाँ से अगर यहाँ स्टेयर है, यहाँ से अप जाएंगे ग्राउंड से, देखिए इस तरह से हम स्टेयर ऊपर आ जाएंगे, यहाँ फर्स्ट फ्लोर पे आ गए। फर्स्ट फ्लोर पर आ जाएंगे तो ये गली आपको मिलेगा साढ़े तीन फीट का। ये गली आपका दिख रहे हैं, ये गली है साढ़े तीन फीट का। यहाँ देखिए लिखा हुआ पैसेज तीन फीट पाँच इंच का। ओके, उसके बाद आपको ये देखिए यहाँ पे किचन, थोड़ा मैं दूसरे में बताता हूँ, यहाँ पे देख लीजिए, इस प्लान में देख लीजिए, इसमें डायमेंशन नहीं है। अगर हम इस साइड आते हैं देखिए फेस, तो ये आपका तीन फीट पाँच इंच का आपका पैसेज मिलेगा, यहाँ पे गली मिलेगा। ओके, और देखिए आपका यहाँ पे ये किचन है, छः फीट लंबाई हो गया और पाँच फीट दो इंच आपका चौड़ाई हो गया। इसी का विंडो आपका यहाँ पे मिलेगा। उसके बाद ये बेडरूम टू है नौ बाई नौ का। ये बेडरूम फ्रंट साइड जो कि इस डायरेक्शन जो है आपका बेडरूम टू है, ये आपका नौ फीट बाई नौ फीट। इसका बालकनी देखिए, बालकनी से अटैच है, तीन फीट का यहाँ पे बालकनी है। साथ में जब हम इस डायरेक्शन में आएंगे तो देखिए यहाँ पे टॉयलेट और बाथरूम, जिनका ये ड्राइंग है उनका डिमांड था कि टॉयलेट और बाथरूम अलग होना चाहिए, कंबाइन आप बना सकते हैं। तो ये बाथरूम जो है आप देख रहे हैं तीन फीट इंटू पाँच फीट दो इंच का, और टॉयलेट जो है आपका दो फीट सात इंच इंटू पाँच फीट दो इंच का, ये बाथरूम हो गया। और साथ में ये आपका ये आपका बेडरूम हो गया। बेडरूम का लेंथ है ग्यारह फीट, यानी कि यहाँ से यहाँ तक ग्यारह फीट, चौड़ाई हो गया आपका नौ फीट। चाहें तो अगर आप चाहें तो सिंगल बना सकते हैं, ये मास्टर बेडरूम बना सकते हैं। इसको क्या कर सकते हैं, मा, मास्टर बेडरूम बना सकते हैं। यहाँ पैक कर देंगे और यहाँ दरवाज़ा प्रोवाइड कर देंगे, तो इसके लिए टॉयलेट यहाँ पे हो जाएगा और इस, ये कॉमन टॉयलेट हो जाएगा। ओके, और साथ में ये देखिए ये बालकनी है, यूटिलिटी मैं प्रोवाइड कर दिया हूँ यहाँ पे, देख रहे हैं इसका विंडो ये तीन फीट, ये टोटल ये आउटर आउटर तीन फीट है। ओके, तो इनर इनर आपको दो फीट सात इंच मिलेगा। तो ये हो गया आपका फर्स्ट फ्लोर प्लान, सेम आप ग्राउंड में। अब चलिए footing लेआउट देखते हैं। Footing लेआउट क्या है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अगर आप तो प्लान तो बनवा लेते हैं, लेकिन जो footing जो लेआउट है ये भी ज़रूरी होता है कि सेंटर लाइन से column किस फेस में होना चाहिए, column किधर डायरेक्शन। तो देख रहे हैं आपका सी वन और एफ वन यहाँ पे जो मेंशन किया गया है, सी वन क्या है आपका column डिनोट किया गया है, यानी ब्लैक कलर का जितने भी दिख रहे हैं वन टू थ्री फोर, ये आपका ब्लैक में जो दिख रहा है ये column है। और ये जो साइज दिख रहा है एफ वन ये footing है, यानी कि बेस जो आप डालेंगे उसका साइज क्या है। तो यहाँ पे देख लीजिए जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ये, ये देख रहे हैं सेंटर लाइन है one two three four five six seven, यानी कि आपका सेवन column आपका इस डायरेक्शन में एक फेस में आपका यहाँ पे है और सेवन यहाँ पे है और दो column आपका यहाँ पे है, देख रहे हैं आपका। तो टोटल आपका जो column प्रोवाइड किया गया है इसमें फोर्टीन नंबर column प्रोवाइड किया, one two three four five six seven और सेवन इधर, यानी फोर्टीन नंबर column प्रोवाइड किया गया। ओके, column का साइज भी देखेंगे, footing का भी साइज देखेंगे और सेंटर लाइन यहाँ पे देख सकते हैं कि सेंटर लाइन ग्रिड लाइन है, वन से टू से ग्रिड लाइन का जो सेंटर से सेंटर जो डायमेंशन दिया है ग्यारह फीट पाँच इंच है। ओके, और ये छः फीट पाँच इंच है। इस तरह से पूरा डायमेंशन इसमें मेंशन है, आप देख सकते हैं। अगर इसका आप पीडीएफ लेना चाहते हैं, अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हैं इस drawing का, तो मेरे telegram चैनल पे जाके जुड़ जाएं, वहाँ पे इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। जी, इसका फ्लोर प्लान का पीडीएफ मिलेगा, स्टील डिटेल आपको नहीं मिलेगा। स्टील डिटेल के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मुझसे संपर्क करना पड़ेगा, फिर आपको drawing बनवाना पड़ेगा। ओके, तो आपको फ्लोर प्लान जो मैंने किया हूँ, सिर्फ ये ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर आपको telegram चैनल पे मिल जाएगा। हमारे telegram चैनल पर जुड़िए। अगर civil site knowledge को सपोर्ट करना चाहते हैं, civil site knowledge को सपोर्ट करना चाहते हैं, तो ज्वाइन बटन आपको दिख रहा होगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कीजिए और सपोर्ट कीजिए civil site knowledge को। जो भी आप सपोर्ट करते हैं, जो भी मेंबर बनते हैं, उनके जो मैसेज आते हैं उनके तुरंत रिस्पॉन्स दिया जाता है। जो भी मैसेज आएगा सिविल से रिलेटेड, आपका पास जो भी क्यूरी होगा, आप जो भी क्वेश्चन होगा आप पूछ, पूछ सकते हैं। ओके, चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे आइए, जैसा कि आपने देख लिया, अब यहाँ पे देखिए पूरा footing का साइज दिया हुआ है। यहाँ पे देख लीजिए F one footing, F one footing का जो साइज है चार फीट इंटू तीन फीट इंटू एक फीट दो इंच का, ये, ये आपका footing का साइज है। स्टील यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है, स्टील मेंशन किया गया है, grade of a concrete mention किया गया है, ये रिमार्क है। उसी तरह F two, C one, C two और P B one, P B two और S B one, S B two. ये क्या है आपका, ये प्लिंथ बीम है, ग्राउंड बीम बोलते हैं, और ये slab बीम है। जैसे कि यहाँ पे देखिए कुछ अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो slab बीम जब, जब slab डाल के वहाँ पे चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे जो देखिए मैं थोड़ा सा सेक्शन बना दिया हूँ स्टील का, ये सेक्शन एनजीएल जो ग्राउंड लेवल होता है उसे आपको चार फीट, कम से कम चार फीट एक्सकेवेशन करना है। ओके, तो ये आपका हो गया। ओके, तो ये आपका सेक्शन डिटेल आपको मिल जाएगा। चलिए आपको मैं ये देखिए यहाँ देख रहा हूँ, ये देखिए आपका प्लिंथ बीम यानी कि जो ग्राउंड बीम है ये पूरा लिखा मेंशन किया गया है, इसका डायमेंशन आपको प्रोवाइड किया गया है। आप telegram चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसके बाद ये आपका slab बीम है। slab जब हम डालेंगे तो एक बीम पड़ता है, तो ये slab बीम है। ओके, आप सबको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें जिनके पास ये इस साइज़ का प्लॉट है, ये drawing बनवा सकते हैं और हमारे telegram चैनल पे जाकर जुड़ कर आप ले सकते हैं इस, इसका पीडीएफ। और मैं एक बता दूं कि आपको क्या करना है, civil site knowledge को सब्सक्राइब करना है और लाइक भी करना है, शेयर भी करना है, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना है। सिविल से रिलेटेड वीडियो आप तक पहुंचता रहेगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।